जै श्री किष्णा आज हम आपको बताने वाले हैं रहसे मैं जीवन व्यापन करने वाले नागा साधूं के बारे में नागा साधूं की दुनिया बड़ी रहसे मैं होती है लाखों साधू संतों के बीच नागा साधूं की दुनिया को सबसे निराला माना गया है उजयन के सिहस्त में नागा सादू बनने वाले सादूं को खुनी नागा कहा जाता है कोई भी आम आदमी नागा सादू बनने के लिए आता है तो उससे लंबे समय तक ब्रहमचारे का पालन करवाया जाता है पहले ये तै किया जाता है कि दिक्षा देने वाला पूरे तरह से वास्तनाओं से मुक्त हो चुका है अत्वा नहीं नागा सादू की दिक्षा लेने से पहले खुद का श्राद और पिंडदान करना सबसे अधिक कारे महतपून है नागा सादू बनने के लिए आय व्यक्ति को अपने परिवार और समाज के लिए अपने आपको उम्रित्मान कर अपने हाथों से अपना श्राद करम करना पड़ता है नागा सादू को वस्तधारन करने की अनुमती नहीं होती अगर वस्त धारन करने हो तो गेहरुआ रंग के ही वस्त धारन करने होते हैं भसम ही उनके वस्त और उनका शिंगार होता है इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों, रिष्टेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों